Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो friends, MCQs on Indian economy for UPSC, EPFO, AO, EO lecture number 3 discuss करेंगे। दो लेक्चर्स ऑलरेडी देख चुके हैं। Economy के लेक्चर्स थोड़े अब स्पीड अप करेंगे, Economy के लेक्चर्स आपके कम हुए हैं। तो 5 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। हर लेक्चर में ऑलमोस्ट हमारा 5 क्वेश्चंस का हम एवरेज निकालते हैं, ठीक है। तो वही पैटर्न रहेगा, आपने उसी तरीके से इसको लेकर के चलना है। पाँच पाँच क्वेश्चंस करके आप देखोगे, बहुत से बच्चे कहते हैं सर 5 से ज़्यादा क्वेश्चंस कराओ। देखो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि एक वीडियो में कितने क्वेश्चंस हो रहे हैं, आपके लिए अल्टीमेटली मैटर करेगा कि टोटल कितने क्वेश्चंस आपने किए हैं। कोई भी एग्जाम हम देने जाते हैं जब हम यूपीएससी का स्पेशली, तो हम ये बच्चों को सजेस्ट करते हैं कि प्रिपरेशन के अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है आपका MCQ सॉल्व करना, क्योंकि अल्टीमेटली जब आप MCQ सॉल्व करते हो आपको एक डायरेक्शन मिल जाती है, जो आपने चीज़ पढ़ी हुई है उसको इंप्लीमेंट करने का तरीका पता चल जाता है, जो चीज़ें पढ़ी हैं वो कितनी इंपॉर्टेंट है कितनी नहीं वो पता चल जाता है, चीज़ें रिवाइज हो जाती हैं। और जब आप क्वेश्चंस की फॉर्म में चीज़ों को करते हो तो अल्टीमेटली आपको याद भी होना शुरू हो जाता है। तो इसीलिए MCQ सॉल्व करना ज़रूरी होता है और अल्टीमेटली हमारा टारगेट होता है कि मैक्सिमम क्वेश्चंस हम करने की कोशिश करें। तो आप देखोगे कि अगर आप सारे लेक्चर्स मेरे फॉलो कर रहे हो, MCQs के ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर लेक्चर्स चल रहे हैं, तो आप देखोगे कि अराउंड अभी तक ही हमने कम से कम ज़्यादा नहीं तो 200 टू 300 उससे ज़्यादा ही कर लिए होंगे MCQ सॉल्व अगर आप सारे लेक्चर्स मिलाते हो। तो जब तक बाय द टाइम आपका एग्जाम आएगा कम से कम हम आप देखोगे 2000 MCQs तक सॉल्व कर चुके होंगे इन सारे सब्जेक्ट्स के, जो आपको हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो चलो पहला क्वेश्चन देखोगे और फटाफट से खुद से आंसर पहले करने की कोशिश करेंगे। पहला सवाल है, थोड़ा सा करंट से रिलेटेड ये सवाल रहेगा। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के रिस्पेक्ट में आपको स्टेटमेंट्स गिवन है, दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर गिवन है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि जो ये एक BIS है, ये एक नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है और ये एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू बनी है, यानी कि ये कहना चाहता है कि जो BIS है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जिसको बनाने के लिए प्रोविजन संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन है। अगर पार्लियामेंट के किसी एक्ट ने कोई बॉडी बनाई है तो वो स्टैट्यूटरी बॉडी है। अगर सरकार ने बिना पार्लियामेंट में पास कराए रेजोल्यूशन से एक बॉडी बनाई है जैसे नीति आयोग, तो वो एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो पहला स्टेटमेंट क्या कहना चाहता है कि BIS एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहना चाहता है कि जो यूनियन मिनिस्टर होते हैं consumer affairs, food and public distribution के, वो BIS के यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के गवर्निंग काउंसिल के क्या होते हैं, चेयरमैन होते हैं। तो ये दो स्टेटमेंट्स, या प्रेसिडेंट होते हैं, ये दो स्टेटमेंट्स आपके पास हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है, पहला, दूसरा, बोथ या फिर नन। करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो दोनों स्टेटमेंट्स ये वाली ठीक है, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट रहेगा। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं तो क्लियर हो जाएगा। तो bureau of Indian standards national standard body है, इसको BIS एक्ट 2016 के अंडर बनाया गया, तो एक्ट के अंडर बनी है यानी कि स्टैट्यूटरी बॉडी है।
इसको इस्टेब्लिश क्यों किया गया था? ताकि स्टैंडर्डाइजेशन के लिए, क्वालिटी सर्टिफिकेशन के लिए गुड्स की जितने भी मैटर्स हैं, जो भी एक्टिविटीज की जाती हैं इन सब प्रोसेसेस में, उसको एक शेड के अंडर लेकर के आया जा सके। पहले बहुत सारे एक्ट्स होते थे, तो अब एक एक्ट के अंडर सर्टिफिकेशन और क्वालिटी सर्टिफिकेशन हो गया, स्टैंडर्डाइजेशन हो गया, ये सारा काम किया जाएगा। ये जो ब्यूरो है ये एक बॉडी कॉर्पोरेट की तरह काम करेगा और इसमें 25 मेंबर्स होंगे और ये 25 मेंबर्स रिप्रेजेंट करेंगे। इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स भी होंगे, स्टेट गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स भी होंगे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी होंगे, इंडस्ट्री के लोग भी होंगे, साइंस एंड रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के लोग भी होंगे, कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशंस के लोग भी होंगे और प्रोफेशनल बॉडीज भी इसमें जो है रिप्रेजेंटेशन जो है वो देंगी। जो आपका union minister of consumer affairs, food and public distribution है, वो इस ऑर्गेनाइजेशन के, वो इस बॉडी कॉर्पोरेट के सॉरी जो है प्रेसिडेंट रहेंगे और जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं कंज्यूमर अफेयर्स, फूड और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के, वो इसके वाइस प्रेसिडेंट रहेंगे गवर्निंग काउंसिल के। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपने ध्यान में रखने हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए। In the context of Indian economy, the term twin deficit refers to. Twin deficit क्या रेफर करता है? ये न्यूज़पेपर में ट्विन डेफिसिट टर्म बार-बार आपको देखने को मिलेगा। पहला ऑप्शन ये कहता है revenue deficit accompanied with fiscal deficit. Option B कहता है occurrence of current account deficit and fiscal deficit together. Option C कहता है simultaneous current account deficit and capital account deficit. Option D कहता है simultaneous rise in NPA and debt burden of the corporates. तो ट्विन डेफिसिट का क्या मतलब होता है अगर हम Indian Economy के कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं? तो आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन बी। अगर हम Economy के कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो हम क्या कहते हैं कि जो, अ, करंट अकाउंट डेफिसिट है और फिस्कल डेफिसिट एक साथ हमें देखने को मिलता है, that is known as the twin deficit problem. ठीक है, जो हम नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स और डेट बर्डन ऑफ कॉर्पोरेट्स की बात करते हैं वो हम ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम कहते हैं। ठीक है, उसको भी हम क्या, इसको क्या बोलते हैं, ट्विन बैलेंस शीट। तो अगर यहाँ पर ट्विन डेफिसिट की जगह ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम लिखा होता, ठीक है, तो उस केस में आंसर क्या हो जाता, उस केस में आंसर हो जाता आपका ऑप्शन डी। ठीक है, तो ट्विन डेफिसिट में आपके करंट अकाउंट और फिस्कल डेफिसिट आ गए। करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है? करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब होता है जो भी गुड्स, सर्विसेज या इन्वेस्टमेंट कंट्री में इंपोर्ट हो रही हैं या एक्सपोर्ट हो रही हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया का टोटल इंपोर्ट, इंडिया का टोटल इंपोर्ट अगर इंडिया के टोटल एक्सपोर्ट से ज्यादा है, इंपोर्ट ज्यादा है और एक्सपोर्ट कम है, तो उस केस में क्या होगा, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट होगा। हम इंपोर्ट ज्यादा कर रहे हैं और एक्सपोर्ट हमारा कंपैरेटिवली कम है। अगर हमारा एक्सपोर्ट ज्यादा है, किसी कंट्री में एक्सपोर्ट ज्यादा हो रहा है और इंपोर्ट कम है, तो उस कंट्री में क्या होगा, उस कंट्री में हम कहेंगे कि करंट अकाउंट जो है वो सरप्लस है। ठीक है, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है? अगर देखो सरकार है, सरकार इनकम कमा, इनकम अर्न करती है वेरियस सोर्सेज से और खर्चा करती है। ठीक है, खर्चा करती है। अगर सरकार की जो इनकम है वो एक्सपेंडिचर से ज्यादा है तो हम क्या कहेंगे, फिस्कल सरप्लस, कि सरकार के पास पैसा बच गया। लेकिन अगर सरकार की जो इनकम है, जो सरकार की कमाई है, वो सरकार के खर्चे से ज्यादा है, तो सॉरी सरकार के खर्चे से कम है, तो हम क्या कहते हैं कि फिस्कल डेफिसिट हो गया, ठीक है। और इस केस में फिर सरकार को जो है बोरोइंग करनी पड़ती है, पैसा उधार लेना पड़ता है, ठीक है जी। तो ये आपकी ट्विन डेफिसिट हो गई। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। 1991 क्राइसिस से रिलेटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है इकोनॉमिक्स की जब भी हम बात करते हैं। तो which of the following cause the 1991 economic crisis in India? Balance of payment crisis, rising price of essential goods, high fiscal deficit. आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। इनमें से किसकी वजह से 1991 का इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ? Balance of payment, rising prices of essential goods या फिर हाई फिस्कल डेफिसिट। खुद से सोच के आंसर करने की पहले कोशिश जरूर करें, उसके बाद ही आंसर करें। तो आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर होगा इसका आपका ऑप्शन डी। तीनों जो है रीजंस थे जिसकी वजह से 1991 में इंडिया को इकोनॉमिक क्राइसिस देखने पड़े एंड अल्टीमेटली फिर इंडिया को एलपीजी रिफॉर्म्स जो हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन रिफॉर्म्स, वो इंट्रोड्यूस करने पड़े, ठीक है। तो अगर हम फाइनेंशियल क्राइसिस का ओरिजिन देखते हैं तो ऐसा नहीं होता कि कोई एक इकोनॉमी में फाइनेंशियल क्राइसिस एकदम से आ गए, स्पेशली अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस इमर्ज हुए इसके रूट्स जो हैं वो नाइनटीन एटीज़ का जो डिकेड था उसी के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब देखो सरकार बहुत सी पॉलिसीज चलाती है, सरकार का जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है वो कितना बड़ा स्ट्रक्चर है, तो इस सब में खर्चे होते हैं बहुत सारे, ठीक है। और इन खर्चों को पूरा करने के लिए सरकार फंड कहाँ से जनरेट करती है? टैक्स कलेक्ट करती है, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो होती हैं वहां से जो पैसा कमाती है, तो ये सारी सरकार की इनकम होती है। लेकिन अगर सरकार का खर्चा जो है इनकम से ज्यादा हो गया तो क्या हो गया? फिस्कल डेफिसिट हो गया। और मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर फिस्कल डेफिसिट हो गया यानी कि सरकार के खर्चे ज्यादा हैं और इनकम कम है, तो उस केस में सरकार क्या करेगी? सरकार पैसा उधारी पर लेगी, ठीक है। अब उधारी कहां से लेती है? उधारी के लिए सरकार जाती है बैंकों के पास, लोगों के पास देश के, और इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जैसे आपके वर्ल्ड बैंक हो गया, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो गया, इन सब के पास सरकार जाएगी कि हमारे पास पैसा नहीं है, हमें पैसा दीजिए, ठीक है। अब ये तो हो गई हमारी फिस्कल डेफिसिट की प्रॉब्लम जो इंडिया उस समय पे विटनेस कर रहा था। तो आपका एक ऑप्शन था फिस्कल डेफिसिट का। क्यों विटनेस कर रहा था? क्योंकि हमारे खर्चे जो हैं हमारी इनकम से कम थे। उसके बाद अगर आप देखो, अब इंडिया है, इंडिया में पेट्रोलियम रिजर्व्स इतने ज्यादा नहीं है, इंडिया को ज्यादातर अपना सारा पेट्रोलियम जो है वो इंपोर्ट करना पड़ता है। अब पेट्रोलियम इंपोर्ट अगर हम कर रहे हैं तो उसके लिए हमें जो पेमेंट करनी पड़ती है वो डॉलर में करना पड़ता है, जो डॉलर हमने अपने एक्सपोर्ट्स के थ्रू कमाए थे, ठीक है। अब सरकार कंटिन्यूअसली डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के ऊपर भी स्पेंड कर रही है, तो एडिशनल रेवेन्यू तो कहीं से जनरेट हो नहीं रहा, ऊपर से जो हमें इंपोर्ट करना है वो भी हमारा खर्चा बढ़ता जा रहा है। तो अल्टीमेटली हमारे पास इनफ रिसोर्सेज बचे ही नहीं कि हम अपना जो डेवलपमेंट पॉलिसीज हैं उनको भी फुलफिल कर लें और हमारी जो इंपोर्ट रिक्वायरमेंट्स हैं उनको भी फुलफिल कर लें। ठीक है, तो अल्टीमेटली फिस्कल डेफिसिट बढ़ रहा है। अब इस एक्सपेंडिचर, ये एक्सपेंडिचर, ये जो खर्चा है बोरोइंग्स के थ्रू आप एक लिमिट तक अगर इसको कर रहे हो तो, तो ठीक है, लेकिन अगर आप कंटिन्यूअसली बोरोइंग करते जाओगे तो अल्टीमेटली ये अनसस्टेनेबल बन जाएगा। क्यों? क्योंकि बोरोइंग्स पे आपको क्या है, आपको इंटरेस्ट भी पे, पे करना पड़ेगा जिन बैंकों से आपने पैसा लिया है, ठीक है। और पेट्रोलियम वगैरह जो आप इंपोर्ट कर रहे हो उसकी वजह से आपका जो फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स थे, क्योंकि डॉलर में आपको पेमेंट करना पड़ रहा है, वो भी खत्म हो गया। तो अल्टीमेटली आपके पास अब पैसा ही नहीं बचा कि आप जो इंपॉर्टेंट आइटम्स हैं उनको इंपोर्ट भी कर सको, ठीक है। आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स खत्म हो चुके हैं, एडिशनल रेवेन्यू आपके पास है नहीं, पैसा आप ऑलरेडी मार्केट से उठा चुके हो, तो आपके पास एसेंशियल आइटम्स के लिए भी जो है पैसा नहीं बचा, रिजर्व्स नहीं बचा, ठीक है। तो इंडिया की ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि इंडिया के पास इतना भी पैसा नहीं था कि वो दो हफ्ते के अपने इंपोर्ट जो है उनको फाइनेंस कर ले, ठीक है। और साथ ही साथ हमारे पास ना इतना पैसा था कि हम जो हमने पीछे लोन लिया है बाकी के डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से या इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से उनको इंटरेस्ट पे कर सकें। तो ना तो हम अपने इंपोर्ट फाइनेंस कर पा रहे थे, ना हम इंटरेस्ट पे कर पा रहे थे इंटरने-, इंटरनेशनल लेंडर्स का। तो ये जो प्रॉब्लम होती है इसको हम क्या बोलते हैं कि भाई बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हो गया, कि हमारे पास इंपोर्ट तो होता जा रहा है लेकिन हमारा एक्सपोर्ट इतना है ही नहीं कि हम उसको फाइनेंस कर सकें। ओके, अल्टीमेटली इंडिया को आपके वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास जाना पड़ा कि भैया हमें आ गई है दिक्कत, अब बताओ। तो इन दो इंस्टीट्यूट्स ने कहा कि ठीक है हम आपको पैसा देंगे। इंडिया को अराउंड सात बिलियन डॉलर की फाइनेंशियल एड उस समय इन दो इंस्टीट्यूट्स ने प्रोवाइड की। पर इन्होंने शर्तें रखी इंडिया के सामने कुछ कि अगर इंडिया ये लोन अवेल करना चाहता है तो इंडिया को कुछ इमीडिएट एक्शंस लेने पड़ेंगे, और उन एक्शंस को बोला गया एलपीजी रिफॉर्म्स। इंडिया को अपनी जो Economy है उसको लिबरलाइज करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि बिजनेस डूइंग जो है वो इजी हो जाए, ठीक है, बाकी जो दुनिया की कंपनीज हैं वो इंडिया में आ सकें। प्राइवेटाइज करना पड़ेगा क्योंकि इंडिया में प्राइवेट सेक्टर के ऊपर बहुत रेस्ट्रिक्शंस थी, उसको हटाना पड़ेगा, ग्लोबलाइजेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये सारी शर्तें जो है रखी गई हमारी गवर्नमेंट के ऊपर, उस समय की कंट्री के ऊपर, कि अगर आप ये रिफॉर्म्स लेकर के आते हैं तब हम आपको फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करेंगे। And ultimately India had to agree, क्योंकि इंडिया के पास और कोई चारा बचा नहीं था, ठीक है। और इसी के मद्देनजर जो है इंडिया ने न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जो है वो लॉन्च की, जिसको आप एलपीजी रिफॉर्म्स भी बोलते हो और द इकोनॉमिक रिफॉर्म्स ऑफ 1991 भी बोलते हैं, ठीक है। अब वो उन रिफॉर्म्स में, अ, क्या डिटेल्स थी वो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो भी करेंगे क्वेश्चंस के थ्रू ही, उसको भी कवर करेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। तो अभी आपको एक पूरा बैकग्राउंड समझ आ गया जो आपका क्वेश्चन था, ठीक है। चलो okay, now let us move to the fourth question. ये 2015 सीडीएस में पूछा जा चुका है। Demand for a commodity refers to, demand for a commodity का क्या मतलब होता है? Option A desire for that commodity, option B need for that commodity, option C quantity demanded of that commodity, option D quantity demanded at certain price during any particular period of time, ठीक है। तो डिमांड फॉर कमोडिटी बड़ा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है, ठीक है, बड़ा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है। अगर किसी ने इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ी है उसके बाद ही वो इसका आंसर जो है कर सकता है, नहीं तो थोड़ी सी आंसर करने में दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। चलिए ओके, तो आंसर इस केस में क्या होगा? देखो डिजायर फॉर दैट कमोडिटी कभी भी डिमांड, अ, नहीं रेज करता। अब, अ, मेरी डिम-, अ, जो है डिजायर है कि मेरे पास बीएमडब्ल्यू कार हो, पर उससे डिमांड में तो कुछ फर्क नहीं पड़ रहा ना। डिजायर तो पत-, अ, चाहे मैं किसी भी चीज़ की रख लूँ, है ना, डिजायर होने से कुछ नहीं होता, मेरे पास परचेजिंग पावर भी तो होनी चाहिए। Need for that commodity, need से भी फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ नीड होने से कमोडिटी की डिमांड नहीं बढ़ती, ठीक है। नीड तो अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं तो नीड है, रिसोर्सेज नहीं है तो नीड नहीं है। Quantity demanded of that commodity, अब देखो डिमांड की जब हम बात करते हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्वांटिटी डिमांड, इसकी अब हम फुल अगर पूरे अच्छे से अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें तो एट अ सर्टेन प्राइस, अब quantity demanded of that commodity आपने लिख दिया, अब क्वांटिटी इस यहाँ पर प्राइस भी तो मैटर करेगा ना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक क्वांटिटी है, फॉर एग्जाम्पल कोक है, कोक है, ठीक है। अब कोका कोला अगर लोगों ने डिमांड कर रहे हैं, ठीक है, एक डिमांड है टेन रुपीज के उसके ऊपर, टू हंड्रेड एम एल की बॉटल की डिमांड है टेन रुपीज जब उसका प्राइस है, ठीक है। लेकिन अगर आपने उसका प्राइस थर्टी कर दिया या आपने उसका प्राइस फोर्टी कर दिया या आपने उसका प्राइस फिफ्टी कर दिया तो शायद डिमांड कम हो जाएगी, शायद नहीं पक्का डिमांड कम हो जाएगी, डेफिनेटली डिमांड कम हो जाएगी, क्योंकि प्राइस बहुत ज्यादा जो है मैटर करेगा, ठीक है। सिर्फ जो एसेंशियल गुड्स होते हैं वो quantity demanded change, demand change नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर अनियन है, अब अनियन भी जनरली लोग अगर अनियन महँगे हो जाते हैं तो बहुत से लोग उसको, उसकी कंजम्पशन कम कर देते हैं, लेकिन जो हायर मिडिल क्लास में जो लोग होते हैं या अपर स्टेटस ऑफ जो पीपल होते हैं उनकी क्वांटिटी में इतना फर्क नहीं पड़ता। अगर अनियन फिफ्टी रुपीज अ केजी है, अगर वो हंड्रेड रुपीज अ केजी भी हो गया तब भी वो उसको कंज्यूम करेंगे, ठीक है। लेकिन ओवरऑल क्वांटिटी डिमांडेड में तो फर्क पड़ेगा। जो गरीब लोग हैं वो प्याज खाना बंद कर देंगे क्योंकि प्राइस चेंज हो गया। तो अच्छी जो सबसे प्रॉपर डेफिनेशन है वो क्या है, quantity demanded at a certain price, दस रुपए में जो क्वांटिटी डिमांड हो रही है and during any particular period of time, और टाइम का भी तो रहेगा ना। फॉर एग्जाम्पल कोई प्रोडक्ट है, एयर कंडीशनर्स हैं, वो सिर्फ उनकी डिमांड जो है समर्स में बढ़ेगी, विंटर्स में उनकी कोई डिमांड नहीं रहेगी। तो प्राइस जो है वो भी मैटर करेगा और पीरियड ऑफ टाइम भी मैटर करेगा कि साल के किस समय या किस समय जो है उस क्वांटिटी को डिमांड किया जा रहा है। तो जो इसका सबसे परफेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है, option D will be the correct answer. तो क्वांटिटी डिमांडेड, जब हम डिमांड फॉर अ कमोडिटी की बात करते हैं तो उसमें तीन वेरिएबल आ जाते हैं, एक कितनी क्वांटिटी डिमांड की जा रही है, दूसरा किस प्राइस पे डिमांड किया जा रहा है और किस टाइम उसकी डिमांड है, ठीक है। तो ये चीज याद रखनी है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो का। Which of the following indices is are published by World Bank. तो इंडाइसेस बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, मैं करंट अफेयर्स में भी इसको कवर करता रहता हूँ और Economy से रिलेटेड जो होंगे वो भी कवर करते रहेंगे, ठीक है। तो इनमें से कौन सी रिपोर्ट जो है वर्ल्ड बैंक निकालता है? ऑप्शन ये रहे, ease of doing business index, human development index या लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स, ठीक है। पता होनी चाहिए, जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी रिपोर्ट्स पता होनी चाहिए। एक वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा जिसमें हम जितनी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस निकालते हैं मैं उसको बहुत अच्छे से डिस्कस करूंगा, ठीक है। वो वीडियो लेकर के आएंगे, अभी पढ़ाते पढ़ाते दिमाग में आया कि वैसी एक वीडियो होनी चाहिए, ठीक है। तो वो वीडियो मैं आपके लिए बनाऊंगा, वो अच्छे से याद कर लेनी है आपने। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा option B, one and three only, option B will be the correct answer, ठीक है। जो सेकंड रिपोर्ट है वो आपका वर्ल्ड बैंक नहीं निकालता है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कौन निकालता है? जल्दी से सोचो, खुद से सोचो। हाँ जी, तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है ये निकालता है यूएनडीपी, ठीक है, यूएनडीपी। तो ये भी पूछा जा सकता था कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कौन निकालता है, तो उसमें भी आपको पता होना चाहिए। ऑलराइट, चलिए ओके गाइस, तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो जो है वो खत्म हो जाती है एंड आई होप आपको मजा आया होगा। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो या व्हाट्सएप कर सकते हो nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, या फिर मेल कर सकते हो SEEKHSHA at the rate Gmail के ऊपर। ओके, एंड कोर्सेज जो हैं उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जो MCQ कोर्सेज हैं वो भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.